नमस्कार दोस्तों, डिफेंस न्यूज़ हिंदी में आपका स्वागत है। आज की खबरें। यूक्रेन से जंग के लिए उत्तर कोरिया भेजेगा अपने सैनिक, बदले में रूस से क्या लेगा? यूक्रेन पिछले दो साल से दुनिया की दूसरे नंबर की सबसे ताकतवर रूसी सेना को टक्कर दे रहा है। अब रूस की मदद के लिए उत्तर कोरिया सामने आया है। उत्तर कोरिया ने कहा है कि वह एक महीने के अंदर अपने सैनिकों को रूस भेजेगा ताकि यूक्रेन के खिलाफ जंग में वह रूस की मदद कर सके। अमेरिका के deputy secretary of state Kurt Campbell ने कहा है कि उत्तर कोरिया बहुत जल्द रूस से लंबी दूरी की न्यूक्लियर मिसाइल टेक्नोलॉजी हासिल करने वाला है, जबकि इसके बदले वह रूस को आर्टिलरी के गोले देगा। इस बीच खबर यह आ रही है कि उत्तर कोरिया ने कई हथियारों वाली मिसाइल का सफल परीक्षण भी कर लिया है। अगला, नब्बे हजार टन वजन, तैनात होंगे सुखोई सत्तावन, पुनीत पुतिन बनेंगे समंदर के सबसे बड़े सिकंदर। रूस अब अमेरिका का मुकाबला करने के लिए एक शक्तिशाली नौसेना बनाने जा रहा है। इसके लिए रूसी नौसेना एक स्टेल्थ एयरक्राफ्ट कैरियर बनाने की योजना बना रही है। यह एयरक्राफ्ट कैरियर यानी विमान वाहक युद्धपोत इतना विशालकाय होगा कि अमेरिकी नौसेना भी शायद इससे डर जाए। जानकारी के मुताबिक रूस जिस एयरक्राफ्ट कैरियर को बनाने जा रहा है उसका वजन नब्बे हजार टन होगा। ये आकार में अमेरिकी सुपर कैरियर के बराबर होगा। इस एयरक्राफ्ट कैरियर पर स्टेल्थ तकनीक से लैस सुखोई सत्तावन लड़ाकू विमानों को तैनात किया जाएगा। अगला, मक्कारी करना कोई चीन से सीखे, पड़ोसी देशों पर धौंस-डपट दिखाने के बाद गा रहा पंचशील के गीत। पूर्वी लद्दाख में भारी हथियारों के साथ अपने साठ हजार से ज्यादा सैनिकों को तैनात करने के बावजूद भारत पर कोई असर न पड़ता देख चीन अब पैंतरे बदलकर दोस्ती के गीत गाता दिख रहा है। चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने शुक्रवार को मगरमच्छ की तरह शांति और सद्भाव के गीत गाते हुए भारत के साथ उन्नीस सौ चौवन में हुए पंचशील समझौते को याद किया। जिनपिंग ने पंचशील के सिद्धांत एशिया में पनपे और फिर जल्द ही पूरी दुनिया की जरूरत बन जाए बन गए। उस समझौते ने दुनिया को एकजुट करने में बेहद मदद की है। अगला, चीन जाने से बचें, ताइवान को क्यों जारी करनी पड़ी अपने नागरिकों को यात्रा चेतावनी? ताइवान सरकार ने गुरुवार को चीन के लिए अपनी यात्रा चेतावनी को बढ़ा दिया। उसने अपने नागरिकों से कहा कि जब तक बहुत ज़रूरी ना हो वे वहाँ ना जाएँ। यह कदम पिछले सप्ताह बीजिंग की ओर से दी गई धमकी के बाद उठाया गया। बीजिंग ने चेतावनी दी थी, ताइवान की स्वतंत्रता के कट्टर समर्थकों को मौत के घाट उतार दिया जाएगा। अगला, क्या है बहत्तर हजार करोड़ का ग्रेट निकोबार प्रोजेक्ट जिसे रद्द करवाना चाहती है कांग्रेस? इसी महीने की 17 जून को कांग्रेस ने मांग उठाई कि ग्रेट निकोबार आइलैंड में नीति आयोग के मेगा प्रोजेक्ट को भी को जो भी मंजूरी दी गई है उसे तुरंत प्रभाव से रद्द किया जाए। कांग्रेस पार्टी का कहना है कि इसमें आदिवासी समुदायों और पर्यावरण की रक्षा करने वाले संवैधानिक प्रावधानों, कानूनों और प्रक्रियाओं का उल्लंघन किया गया है। कांग्रेस ने कहा कि इस प्रस्तावित प्रोजेक्ट का पारदर्शी तरीके से संसद की संसदीय कमेटी में रिव्यू करवाया जाना चाहिए। साल 2024 के चुनावी मैनिफेस्टो में कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया मार्क्सवादी ने वादा किया था कि वह पूंजा पूंजीपतियों को फायदा पहुँचाने वाली और पर्यावरण के लिए खतरनाक इस योजना को रद्द कर देगी। इतना ही नहीं, Tribal Council of Great Nicobar and Little Nicobar के अलावा कई पर्यावरण के जानकार वन्य जीव संरक्षणवादी भी इस प्रोजेक्ट का विरोध कर चुके हैं। अगला, अब भारत के पास होगा यूक्रेन का ब्रह्मास्त्र, जिसके दम पर रूस के छुड़ाए छक्के, जाने जैवलिन की ताकत। रूस और यूक्रेन के युद्ध को दो सालों से अधिक समय हो गया है। दुनिया को उम्मीद नहीं थी यूक्रेन सुपर पावर रूस के आगे ज़्यादा दिन टिक पाएगा, लेकिन यूक्रेन के सैनिक रूसी सेना का डटकर मुकाबला करने में लगे हैं। यूक्रेन ने इस जंग में जिस हथियार का सबसे अधिक प्रयोग किया है उसका नाम है एफ जी एम एक सौ अड़तालीस जैवलिन मिसाइल। इस हथियार का यूक्रेन ने ऐसा उपयोग किया कि रूसी सेना के छक्के छुड़ाकर रख दिए हैं। कंधे से दागे जाने वाला कवच रोधी इस हथियार के भारत में बनने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। भारत की सेना इसे करीब 10 सालों से बनाने के लिए प्रयास कर रही है। आपको क्या लगता है कि क्या भारत इसमें सफलता पालेगा? अपनी प्रतिक्रिया कमेंट करके बताएँ। धन्यवाद।